Hello everyone, my name is Kuldeep Singh Rathore. Welcome in GATE Wallah platform. Guys, काफ़ी सारे स्टूडेंट ने यहाँ पे थंबनेल देखा होगा IIM Ahmedabad admission through GATE, और उनको दिमाग में ये क्यूरियोसिटी भी आई होगी कि iim ahmedabad में भी सर गेट से हम एडमिशन ले सकते हैं। डेफिनेटली आप iim के अंदर भी गेट से एडमिशन ले सकते हैं। गेट की जो है वर्थ है डेफिनेटली काफ़ी ज़्यादा गाइज। अगर आपने देखा होगा गेट से आप आईआईटी, एनआईटी, आईआईएससी बेंगलुरु और भी जो डिफरेंट इंस्टीट्यूशन है, इवन फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ में जाकर भी आप अपने डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कोर्सेज कर सकते हैं। बट iim में भी कुछ कोर्सेज ऐसे होते हैं जिसमें आप लोग एडमिशन ले सकते हैं gate score कार्ड के बिहाफ पर। तो रिसेंटली iim ahmedabad ने अपने एडमिशन जो है वो यहाँ पर अनाउंस किए हैं। iim ahmedabad की जो ऑफिशियल वेबसाइट है गाइज, आप उस ऑफिशियल वेबसाइट पर जब जाके देखेंगे तो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे देखने को मिल रही होगी। तो in my opinion guys, IIM Ahmedabad के बारे में ऐसा कोई स्टूडेंट नहीं होगा जो यहाँ पे अवेयर नहीं होगा। तो iim ahmedabad के अंदर जो जैसे एमबीए वगैरह के एडमिशन होते हैं तो वहाँ पे गेट के स्कोर कार्ड के बिहाफ पर होते हैं, जैसा कि सब स्टूडेंट्स को पता होगा। बट पीएचडी के जो एडमिशंस होते हैं यहाँ पे gate score कार्ड के बिहाफ पर भी आप अपना एडमिशंस ले सकते हैं। यहाँ पर जो भी पीएचडी प्रोग्राम इन मैनेजमेंट जो फील्ड है उसमें आप यहाँ पर एडमिशन ले सकते हैं gate score कार्ड के बिहाफ पर। और अभी इनका एडमिशन जो है वो सीजन स्टार्ट भी हो गया है, तो अभी इनका जो सीजन है वो चलने वाला है और जो डेफिनेटली इनकी क्लासेस वगैरह है वो नेक्स्ट ईयर से स्टार्ट होगी। तो यहाँ पर इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पे एडमिशन का क्राइटेरिया, फाइनेंशियल असिस्टेंस, stipend भी आपको अच्छा खासा यहाँ पर मिलता है। अभी मैं आपको सारी डिटेल बताने वाला हूँ, इंपॉर्टेंट डेट्स और इनका इन्फॉर्मेशन ब्राउचर्स भी अवेलेबल है। तो अगर हम एडमिशन क्राइटेरिया के बारे में बात करें गाइस, तो यहाँ पर अगर आप नोटिस कर पा रहे हैं बेसिक एलिजिबिलिटी में इन्होंने डाल रखा है, या तो आपका मास्टर्स डिग्री हो या टू ईयर का पोस्ट ग्रेजुएशन डिप्लोमा आपने कर रखा हो, तो ये सब में से कोई क्वालिफिकेशन से तब भी आप फिल कर सकते हैं। यहाँ पर अगर आप क्लियरली देख पा रहे हैं फोर ईयर एट सेमेस्टर जो बैचलर डिग्री के स्टूडेंट जिनका सिक्सटी फाइव परसेंट से ज़्यादा मार्क्स है वो भी यहाँ पे एलिजिबल है। यहाँ पे क्लियरली आप देख पा रहे हैं ये क्वालिफिकेशन अगर आपके पास है तो आप यहाँ पे इस फॉर्म को फिल कर सकते हो। बैचलर डिग्री जो एट सेमेस्टर वाले जो स्टूडेंट्स है बी बी बीटेक वाले, वो भी यहाँ पे इस फॉर्म को फिल कर सकते हैं। यहाँ पर अगर हम बात करें गाइस, जो भी स्टूडेंट्स यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हैं इनका सारा कंप्लीट प्रोसेस यहाँ पे भी दे रखा है। इवन यहाँ पे फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स भी फिल कर सकते हैं। बस ये है कि आपका जो भी डॉक्यूमेंट्स वगैरह है वो मई थर्टी वन ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव से पहले अवेलेबल हो जाने चाहिए। बाकी आप यहाँ पर जो है आप भी यहाँ पे एलिजिबल हो। तो अगर हम बात करें गाइस, जैसा कि कई सारे जो प्रोग्राम होते हैं गाइस वहाँ पर आप सबको पता है कि गेट स्कोर कार्ड की नीड होती है, बट कुछ कोर्सेज यहाँ पर ऐसे भी होते हैं जिसमें आप gate score कार्ड के बिहाफ पर भी एडमिशन ले सकते हैं। Gate score कार्ड भी है तब भी आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। जैसे यहाँ पे इकोनॉमिक्स का अगर आप देखोगे इसमें gate score कार्ड के बिहाफ पर, फाइनेंस एंड अकाउंटिंग में जाकर अगर आपको करना है तो इसमें जेआरई और जीएमटी चाहिए, but food and agri business अगर आप यहाँ पर देख पा रहे हो इसमें यूजीसी और ये सब क्वालिफिकेशन चाहिए। ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट जो यहाँ पे एचआरएम का जो कोर्स है इसमें gate score कार्ड का अगर आपके पास gate score कार्ड है तो आप फिल कर सकते हैं। इंफॉर्मेशन सिस्टम में जाकर अगर आप करना चाहते हो पीएचडी तो भी gate score कार्ड से भी यहाँ पर आप कर सकते हो। इनोवेशन एंड इंगेज innovation and management in education में करना चाहते हो, इसमें भी GATE Score कार्ड के बिहाफ पर आप कर सकते हो। इसके अलावा गाइज यहाँ पर अगर आप देखेंगे मार्केटिंग जो डिपार्टमेंट है ये डिफरेंट डिफरेंट डोमेन्स है, तो कुछ कोर्सेज आप यहाँ पे नोटिस कर पा रहे होंगे, जैसे कि ऑपरेशन एंड डिसीजन साइंस जो है वो इंडस्ट्री में काफी ज्यादा यूज होता है। और आप सबको पता है कि निटी बॉम्बे जब iim मुंबई बना है उससे पहले निटी बॉम्बे होता था, वहां पर ये जो कोर्स था PGDIM और इस तरह के कोर्स होते थे, उनकी काफी वैल्यू होती थी, काफी अच्छा पैकेज जाता था। तो यहाँ पर भी अगर आप देखोगे ऑपरेशन और डिसीजन साइंस में भी GATE Score कार्ड के बिहाफ पर आप ले सकते हो। ऐसे ही ऑर्गेनाइज, ऑर्गेनाइजेशनल बिहेवियर में भी अगर आप यहाँ पर देखोगे तो अलग-अलग क्वालिफिकेशन लिखे हैं, तो जिसमें मैं आपको GATE Score कार्ड से बता रहा हूँ, जैसे पब्लिक सिस्टम जो है इसमें आप GATE Score कार्ड के बिहाफ पे ले सकते हो। अ, इसके अलावा कंप्यूटर साइंस का भी यहाँ पर आप एप्लीकेशन देख पा रहे हैं। सेम आप देखो स्ट्रेटजी वाला जो है यहाँ पे G R E G M T चाहिए, तो कई सारे जो कोर्स मैंने आपको बताए इसमें GATE Score कार्ड के बिहाफ पर भी आप एडमिशन ले सकते हो। काफी स्टूडेंट के दिमाग में होगा सर कौन सी ब्रांच में GATE Score कार्ड का होना चाहिए, तो डेफिनेटली गाइज अगर आप जैसे यहाँ पर देख पा रहे हो ओनली GATE Score कार्ड का मेंशन किया है इन्होंने, स्पेसिफिकली ब्रांचेज नहीं बताई है कि कौन सी ब्रांच में होना चाहिए, तो it means कि जो भी स्टूडेंट्स का GATE Score कार्ड है वो यहाँ पे एलिजिबल है। तो GATE Score कार्ड की वैलिडिटी थ्री ईयर की होती है, तो अगर आपके पास लास्ट थ्री ईयर का GATE Score कार्ड है तो आप यहाँ पे फिल कर सकते हैं। अब गाइस इनमें से किसी भी प्रोग्राम को चूज अगर आप करते हो तो डेफिनेटली आपको फाइनेंशियल असिस्टेंस भी मिलती है। जैसे for first year and second year अगर आप ज्वाइन करते हो तो आपको फोर्टी टू थाउजेंड पर मंथ का यहाँ पर stipend मिलता है फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर में। फिर आपका जब successful completion of, uh, comprehensive examination वगैरह हो जाएंगे तो फोर्टी फाइव थाउजेंड पर मंथ। इसके बाद अगर आप देखोगे जब आप अपनी थीसिस, अ, वगैरह का वर्क करते हैं तो फिफ्टी थाउजेंड पर मंथ। तो इस तरीके से आपका stipend रहता है। Stipend का अमाउंट भी काफी सही है, तो इजीली आप यहाँ पे चीजें देख सकते हैं। इसके अलावा जो डॉक्टरल स्टूडेंट्स होते हैं उनको रिसर्च सपोर्ट भी यहाँ पर बहुत सारा मिलता है। जैसे कंटिजेंसी अलाउंसेज आपको थर्टी फाइव थाउजेंड पर ईयर, ये अलग से आपको अप टू फाइव ईयर तक मिलता है। इसके अलावा इसमें आप जो है research fees, book cost, photocopy charges, ये सब आप मेंटेन कर सकते हो। फोर लाख तक का आपको, अ, यहाँ पर एक्सपेंसेस जो है वो रिम्बर्समेंट हो जाता है। अगर आप रिसर्च पेपर करने इंटरनेश-, इंटरनेशनल और डोमेस्टिक कॉन्फ्रेंसेज वगैरह में जाते हैं तो फोर लाख का आपको यहाँ पर ये भी एक बेनिफिट है। इसके अलावा आप जो भी स्टूडेंट्स है टू लाख का इनको जो फील्ड वर्क वगैरह के लिए है ये भी आपको मिलता है। स्टार्टअप ग्रांट्स भी आपको वन लाख के आसपास तक यहाँ पर मिलता है। तो यहाँ पर बहुत सारे बेनिफिट्स आप यहाँ पे नोटिस कर पा रहे होंगे। इसके अलावा भी गाइस और भी बहुत सारे यहाँ पर बेनिफिट्स है। अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो जब भी आप यहाँ पे चूज करेंगे आप मैक्सिमम टू डॉक्टरल स्पेशलाइजेशन में अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल कर सकते हैं। एप्लीकेशन फीस जो है फाइव हंड्रेड रुपीज है और जो रिजर्व कैटेगरी है उनकी टू फिफ्टी रुपीज है। लास्ट डेट जनवरी ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव से पहले आपको भरना है। तो गाइस लास्ट डेट में बहुत डेट है, अभी स्टार्ट हो चुका है, लेकिन, ए, लास्ट डेट में आपको दो तीन महीने का इंटरवल रहता है, तो आप इससे डेट से पहले आप भर सकते हो। ऑनलाइन डेट भी इन्होंने बता रखा है, जैसे ऑनलाइन एप्लीकेशन सितंबर नाइनटीन से स्टार्ट हो गए और लास्ट डेट जो इनका ऑनलाइन एप्लीकेशन का है वो जनवरी ट्वेंटी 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 फाइव है। इंटरव्यू जो होंगे वो मार्च अप्रैल 2025 में रहने वाले हैं। तो गाइस यहाँ पर अगर आप देखोगे काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट यहाँ पर इन्होंने डिटेल रखी है। पीएचडी का जो ऑफिशियल ब्राउचर्स भी इन्होंने यहाँ पे प्रोवाइड किया है, जिसमें भी ये सारे डिटेल्स यहाँ पर मेंशन की हुई है कि यहाँ पर बी बीटेक के स्टूडेंट्स भी एलिजिबल है, GATE score कार्ड कौन कौन से कोर्सेज में यहाँ पर आप लोग GATE score कार्ड से भर सकते हो। इसके अलावा कुछ कोर्सेज इसमें जिसमें डिफाइन कर रखा है तो डेफिनेटली उसमें उसी कोर्स के बच्चे एलिजिबल है। But in my opinion guys IIM जैसे इंस्टीट्यूशंस में जाकर अगर आप पीएचडी भी करते हो तो डेफिनेटली उसकी काफ़ी ज़्यादा वैल्यू रहती है। यहाँ पर इन्होंने हर एक कोर्स का भी डिटेल बता रखा है। इनके जो इन्फॉर्मेशन ब्राउचर है 103 पेज का 103 पेजेस का है, तो डेफिनेटली गाइस हर एक पेज को मैं इंडिविजुअल लेवल पे जाकर आपको नहीं बता रहा हूँ, बट डेफिनेटली आप इनके इन्फॉर्मेशन ब्राउचर्स को जब देखोगे तो हर एक प्रोग्राम का डिटेल दे रखा है कि उस प्रोग्राम में कौन सी फैकल्टी पढ़ाती है। जैसे अगर हम फॉर एन एग्जाम्पल एक प्रोग्राम देखें तो यहाँ पर कौन कौन से सब्जेक्ट्स आप उस प्रोग्राम में पढ़ोगे, कौन कौन सी फैकल्टी आप पढ़ाती है, रिसर्च आर्टिकल्स किसी स्टूडेंट्स का पब्लिश हुआ है किसी अच्छे बड़ी मैगजीन्स वगैरह में, कौन कौन से जगह पे प्लेसमेंट वगैरह जो है, कौन कौन से बड़े ऑर्गेनाइजेशन में रिसेंट थीसिस वगैरह पब्लिश हुई है, ये सारी डिटेल इनके इन्फॉर्मेशन ब्राउचर्स पे भी अवेलेबल है। तो इन माई ओपिनियन गाइस आप में से काफ़ी सारे स्टूडेंट होंगे जिसको मैनेजमेंट टाइप के फील्ड में इंटरेस्ट होगा, तो डेफिनेटली iim के अंदर भी आपके जो पीएचडी के एडमिशंस होते हैं उसको GATE score कार्ड के बिहाफ पे ले सकते हैं। काफ़ी स्टूडेंट जो है उनको इस फील्ड के बारे में बिल्कुल भी जानकारी नहीं थी कि iim में भी एडमिशन GATE score कार्ड से पॉसिबल है। जिन बच्चों का GATE score थोड़ा कम रह जाता है उनके पास डेफिनेटली एक अच्छा चांस होता है कि आप iim में जाके पीएचडी में अप्लाई कर दो, और iim के अंदर पीएचडी की वर्थ है डेफिनेटली गाइज आप समझ सकते हो कि जब आप वहाँ पे करोगे तो बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिलेगी, बहुत सारी चीज़ें आप सीखोगे। और अभी हाल फिलहाल में पीएचडी को जो है वो काफ़ी ज़्यादा सपोर्ट भी मिल रहा है, और पीएचडी जो स्टूडेंट्स कर रहे हैं डेफिनेटली उसके ऊपर आर एन डी डिपार्टमेंट और बहुत सारे जो है उसमें गवर्नमेंट का भी इन्वेस्टमेंट काफ़ी सारा चल रहा है, तो डेफिनेटली आप उसका फायदा उठा सकते हो। स्टाइपेंड्स वगैरह के भी अच्छा अमाउंट्स है। क्या आप लोग चाहते हो कि जो अदर iim में एडमिशंस जब अनाउंस हो तो उसकी इन्फॉर्मेशन भी आपको यहाँ पर मिले? और बाकी गाइस हो सकता है आपके कुछ डाउट्स भी होंगे तो आप लोग Kuldeep sir underscore PW Telegram channel Telegram पे सर्च करके ज्वाइन कर लीजिएगा। वहां पर आपके करियर से रिलेटेड कोई भी जो अपडेट या इन्फॉर्मेशन आती है वो सब आपको वहां पर मिलती रहती है, आप वहां पे फायदा उठा सकते हैं। बाकी iim में एडमिशन से रिलेटेड आपके कोई भी क्वेश्चन है तो डेफिनेटली आप गेट इसको आप जो है Kuldeep sir underscore PW Telegram channel पर पूछ सकते हैं। बाकी गाइस इसके लिए कितना GATE score रिक्वायर्ड होगा ये भी बच्चों को यहाँ पर क्वेश्चन होंगे, तो डेफिनेटली इसके ऊपर हम लोग थोड़ा सा आरटीआई वगैरह लगा के जो लास्ट ईयर बच्चे जो एडमिशन लिए हैं GATE score कार्ड के भी पर उस सब की इन्फॉर्मेशन आप लोगों के लिए कलेक्ट करके आपको वो जो है Kuldeep sir underscore PW Telegram channel पर डाल देंगे। बाकी गाइस क्या गेट से ऐसी अपॉर्चुनिटी जो किसी को भी पता नहीं है, ऐसी अनएक्सप्लोर्ड अपॉर्चुनिटीज की इन्फॉर्मेशन क्या आप लोगों को चाहिए, क्या आप लोगों के लिए बेनिफिशियल है, कमेंट सेक्शन में बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी और अपडेट या इन्फॉर्मेशन के साथ, तब तक के लिए good bye, take care, see you.